Hello guys, welcome to this video जिसमें हम बात करने वाले हैं banknifty trading के बारे में। थंबनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में हम banknifty trading करना सीखेंगे। चाहे आप बिगिनर हो चाहे आप एडवांस हो, कितना ही आपको एक्सपीरियंस हो इस stock market में trading करते हुए, ये आपकी जो स्ट्रेटेजी है ना ये बहुत ज़्यादा काम करती है। तो बिगिनर प्लस एडवांस सबके लिए काम करेगी। अब बात यह है, इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी को आप यूज़ करके निफ्टी बैंक में एक से दो बार ही ट्रेड कर पाएंगे वीक में, तो क्या ये स्ट्रेटेजी बेकार है? नहीं यार, इसकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। तो अब मेन दिक्कत क्या है, आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा समझना है कि कौन से इंडिकेटर यूज़ करने हैं, कौन सा आपको यहाँ पर पैटर्न देखना है, कैसी कैंडल स्टिक्स की मूवमेंट आपको नोटिस करनी है। तो पूरा आपको एक कंसेप्ट समझना है, फिर इस स्ट्रेटजी को उठा के आप निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी फिन सर्विस या भी जो भी आपका फेवरेट स्टॉक है ना, बजाज फाइनेंस या फिर आपका बायोकॉन, कोई भी अगर आपका फेवरेट स्टॉक है उसमें उठा के आप इस कंसेप्ट को, इस स्ट्रेटजी को यूज़ करेंगे तो आपको डेली ट्रेड मिल जाएगा। लेकिन bank nifty में एक से दो बार ट्रेड मिलेगा। फायदा ये है बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रहेगी ये स्ट्रेटजी। बैक टेस्टिंग करके दिखाऊंगा तो वीडियो थोड़ी सी लेंथी रहेगी, पूरा देखिएगा अगर आप बैक टेस्टिंग से इसकी एक्यूरेसी भी जानना चाहते हैं। वीडियो का ओवरव्यू इतना काफ़ी रहेगा यार, अब इतना शुरू करते हैं। बिगिनर भी समझ सकता है तो बिल्कुल बेसिक से शुरू करूंगा। अगर आप थोड़े से एडवांस हो तो परेशान मत होना यार, अगर आपको स्ट्रेटेजी समझना है तो। सबसे पहले हम यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कौन से इंडिकेटर हम लगाने वाले हैं। देखो मूविंग एवरेज सबसे पहला हमारा ये इंडिकेटर रहेगा। अब मूविंग एवरेज इंडिकेटर किस काम के लिए आता है? अब अगर हम बात करें आपकी क्लास में अगर 50 बच्चे हैं तो 50 बच्चों के कुछ अलग अलग एज होगी, कोई 15 साल का, कोई 20 साल का, कोई 35 साल का। अब टीचर बोलती है कि एवरेज एज निकालो उनकी। अब आप क्या करोगे, सबकी एज कैलकुलेट करोगे, ऐड कर दोगे सबको, डिवाइडेड बाय जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स रहेंगे, राइट। ऐसे ही करके आपकी एक एवरेज एज निकलती है। तो मूविंग एवरेज क्या है, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखो आपके सामने क्या रहता है, पीरियड, मतलब ये 50 है। तो ये क्या बता रहा है कि पिछली जो 50 कैंडल्स है ना उसकी एवरेज ये इंडिकेटर आपको दिखाएगा, ठीक। तो पहला जो हमारा इंडिकेटर रहेगा मूविंग एवरेज रहेगा 50, उसका पीरियड रहेगा, ध्यान रखना है। क्लोज, उसके बाद सिंपल को आपको कर देना एक्सपोनेंशियल। अब ये सिंपल एक्सपोनेंशियल में मत जाओ, एक्सपोनेंशियल सेलेक्ट कर देना। इतना अभी डिटेल समझाऊंगा तो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा और उतना ज़रूरी भी नहीं है समझना। क्या करना है आपको, सबसे पहले 50 लगा देना है, मतलब हमें पिछले 50 कैंडल्स का डेटा चाहिए। एक्सपोनेंशियल सेलेक्ट करना है, कलर आपकी मर्जी है, और डन कर देना है बस। अब उसके बाद क्या करना है, एक और इंडिकेटर लगाना है, सेम यही मूविंग एवरेज पे क्लिक करना है। अब क्या करना है हमें, ये 50 की जगह अब हमें चाहिए दूसरा जो हमारा इंडिकेटर है वो टू पिछली 200 कैंडल्स का डेटा हमें बताए, ठीक। पहले वाला कितना था, 50 का डेटा बताया, अब दूसरी वाला है वो हमें 200 का बताए। सेम एक्सपोनेंशियल हम लगाएंगे, कलर चेंज कर देंगे यार जिससे कि हमें कंफ्यूजन ना हो।
बाकी देख के भी पता चल जाता है। देखो इसको ब्लू कर देते हैं। तो 200 वाला जो आपको दिख रहा है ये ब्लू है, आप देख रहे हो कैंडल स्टिक से बहुत दूर दूर है, क्योंकि यार ये पिछला बड़ा डेटा बता रहा है, पिछली 200 कैंडल्स का डेटा बता रहा है, तो जाहिर सी बात है एक एवरेज दूर की ही निकलने वाली है। और ये बता रहा है बिल्कुल 50 का पिछले पास्ट, मतलब पिछले 50 कैंडल्स का, तो जाहिर सी बात है कैंडल्स के क्लोज रहेगा, क्योंकि एवरेज भी नॉर्मल उनके क्लोज ही रहने वाली है। नहीं समझ आ रहा कंसेप्ट, नहीं समझ आया कि क्या एवरेज क्या हो रहा है, मत समझो। 50 और 200 मूविंग एवरेज इंडिकेटर आपको यूज करना है। एक चीज आपको और करनी है, एक लास्ट इंडिकेटर जो हर स्ट्रेटेजी में आपके काम करता ही करता है, वो आपको ये लगाना है पिवट। अब ये Pivot Points क्या होते हैं? Pivot Points वो इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं जो कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करते हैं। आप खुद नज़रों से ढूंढोगे सपोर्ट कहाँ पर मिल रहा है, यहाँ शायद सपोर्ट मिल रहा हो, यहाँ शायद रेजिस्टेंस मिल रहा हो, जो भी है नज़रों से आप उतना नहीं ढूंढ पाओगे। इससे अच्छा है यार जब इंडिकेटर बन रखा है तो उसका यूज़ करो। अब क्या है, इसकी सेटिंग हमें थोड़ी सी चेंज करनी है। सेटिंग क्या करनी है, स्टडीज़ में जैसे हमने पिवट लगाया था, पिवट का आपको टाइप में स्टैंडर्ड से फिबोनाची कर देना है, सिंपल, खत्म। तीन इंडिकेटर्स मैंने आपके सामने लगाए। अब आप कहोगे यार पूरा इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग है, तो नहीं यार, अभी आपको सिंपल दिख जाएगा क्या क्या चीज़ें हमने नोटिस करी और क्या क्या चीज़ें हम समझने वाले हैं। इंडिकेटर लगाना आपको आ गया, 50 लगानी है, 200 लगानी है मूविंग एवरेज, एक्सपोनेंशियल ईएमए है ना, और दूसरा हमारा पिवट पॉइंट। बस खत्म हो गया हमारा काम। अब इसको शुरू करते हैं। देखो इतना बड़ा bank nifty में फॉल आया था फ्राइडे को ही, आपने देखा होगा। तो यार आप तो देखते ही रह गए होंगे, आप सोच रहे हो कि न्यूज़ आई है या फिर जो आपका जो सीरम इंस्टीट्यूट में था उसमें आग लग गई थी तो शायद उसकी वजह से मार्केट गिरी हो। यार ये सब ना न्यूज़ पे अगर आप ट्रेडिंग करोगे तो आपने वो देख लिया होगा सीएनबीसी के एंकर ने कैसे पब्लिक को पागल बना के अपना फ़ायदा बनाया था। तो न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग तो आखिर करनी नहीं चाहिए, आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। इसलिए सिर्फ आपको चार्ट पे ट्रस्ट करना है, चार्ट कभी भी झूठ नहीं बोलते हैं। अब यहाँ पर बात आती है इतना बड़ा फॉल जो आया हम इसको कैसे देख पाए। अब देखो आपके सामने ही है, जब भी ये रेड वाला 50 मूविंग एवरेज जो है ना ये 200 को ऊपर से क्रॉस करेगा, 50 मूविंग एवरेज का इंडिकेटर जब भी 200 को ऊपर से क्रॉस करेगा तो मतलब है वो सेल सिग्नल जनरेट कर रहा है। वो कह रहा है कि इस टाइम bank nifty या फिर जो भी चार्ट में आपने इंडिकेटर लगाया है वो गिरेगा और डेफिनेटली गिरेगा। अभी मैं आपके सामने लॉन्ग टर्म में भी दिखाऊंगा। देखो टाइम पीरियड आपके सामने अभी 5 मिनट का है। अब देखो एक चीज, इसने ऊपर से 50 मूविंग एवरेज ने 200 को क्रॉस किया, क्या हुआ, bank nifty गिरा। हम पुट ट्रेड लेके पैसा बना सकते थे, बिल्कुल लिया। लेफ्ट साइड आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा कि हमने एक पुट ट्रेड लिया भी था और उसने कितनी ज्यादा अच्छे रिटर्न हमें दिए थे, राइट। तो ऐसे ही ट्रेड आप ले सकते हैं, बस ध्यान अब आपको क्या रखना है। अब मेन बात आती है कि स्ट्रेटेजी मैंने बता दी, लेकिन <clears throat> टारगेट क्या रखें, स्टॉप लॉस क्या रखें, ये भी तो जानना ज़रूरी है। ऐसा तो है नहीं मैंने आपको बता दिया कि गिरना ही गिरना है, हो सकता है वो रिवर्स हो जाए। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो कोई काम करेगी नहीं, कहीं ना कहीं तो स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा अपने आपको सेफ रखने के लिए। वही मेन बात है। अब देखो जब 50 वाली ने क्रॉस कर दिया इसको 200 वाली को, तो जाहिर सी बात है सेल सिग्नल तो हमारा जनरेट हो गया। हम वहां पर उस टाइम पे आ, देखो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे साढ़े नौ बजे हमें सेल सिग्नल मिल गया, मतलब मार्केट के सुबह सुबह ही हमें साढ़े नौ बजे सिग्नल मिल गया था इस पर्टिकुलर कैंडल्स में। मैं आपके सामने जूम कर देता हूं एक बार, देखो <clears throat> अगर आप यहाँ पर आओगे साढ़े नौ बजे की कैंडल में अगर आप देखोगे यार सेल सिग्नल हमारे यहाँ पर जनरेट हो चुका है, ठीक है, साढ़े नौ बजे, ये बीच में चल रहा है दस मिनट के, तो यहाँ पर हमने अगर ट्रेड ले भी लिया, सबसे नीचे भी लिया, अब स्टॉप लॉस कहाँ लगाएं? या तो देखो आप फिफ्टी मूविंग एवरेज जो है उसको स्टॉप लॉस मान सकते हैं, क्योंकि ये उससे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट लेने वाला है, इससे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट लेगा। या तो आप इसको स्टॉप लॉस मान सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं उसके ऊपर जो भी पिवट पॉइंट रहने वाला है ना, पिवट पॉइंट मैंने इंडिकेटर इसलिए लगवाया है, पिवट पॉइंट बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपका टारगेट और स्टॉप लॉस सेट करने में। देखो जब आपने ट्रेड यहाँ पर ले लिया, अगर आपने इस कैंडल पे ले लिया ट्रेड, तो आपका स्टॉप लॉस ये वाला अगला पिवट पॉइंट रहेगा, उससे पीछे वाला, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि आप बहुत दूर कहीं भी अपनी मर्जी से लगा दोगे, नहीं, पिवट पॉइंट का यूज करो और उससे ऊपर आपको यहाँ पर जो है अपना स्टॉप लॉस लगा देना है और कोशिश करनी है one is to one ratio करें, जितना अगर आपका इतना लॉस है, इतना आपका अगर स्टॉप लॉस ले रहे हो तो इतना ही आप टारगेट लो, ठीक। At least same to same रहने की कोशिश करो। सिंपल स्ट्रेटेजी समझ आई, करना क्या है, स्टॉप लॉस लगाना है आपको पिवट पॉइंट से, या फिर आप 50 मूविंग एवरेज को अपना स्टॉप लॉस मान सकते हो और उसके बाद देखो मार्केट गिरती ही चलेगी, कितने पॉइंट का हमें टारगेट मिला होगा ये आप खुद ही सोच सकते हो, ठीक। ऊपर से क्रॉस कर रही है 50 तो मतलब है आपका एक सेल सिग्नल जनरेट हो रहा है। अब और देख लेते हैं, इसकी बैक टेस्टिंग कर लेते हैं, जिससे कि आपको थोड़ा ये भी तो पता हो कि यार स्ट्रेटेजी कितनी बार काम करती है, हो सकता है फेल भी होती हो। अब एक चीज़ देखो, ये 50 मूविंग एवरेज है, उसने 200 को नीचे से क्रॉस करा है, <clears throat> दिख रहा है, 50 मूविंग एवरेज ने नीचे से क्रॉस करा है 200 को, तो अब क्या हो रहा है, बाय सिग्नल जनरेट हो रहा है। क्या बाय सिग्नल जनरेट में मार्केट हमारी बढ़ी? अगर हमने यहाँ पर ट्रेड ले लिया होता है इस पर्टिकुलर कैंडल पे, स्टॉप लॉस हमारा रहता है तो पिछले अब 50 मूविंग एवरेज स्टॉप लॉस, देखो पिवट पॉइंट तो बहुत दूर है, तो 50 मूविंग एवरेज हमारा स्टॉप लॉस रहता। यहाँ पर हमने ट्रेड लिया, हमें अच्छा खासा कितना मिल गया देख लेते हैं एक बार। देखो अगर हमने यहाँ पर भी ट्रेड लिया हो इतने हाई पर भी बत्तीस हज़ार दो सौ साठ पर, तो बत्तीस हज़ार चार सौ पैंसठ करीबन दो सौ पॉइंट तो यहाँ पर भी हमें मिल गए। टारगेट आपको क्या रखना है, स्टॉप लॉस आपको रखना है 50 मूविंग एवरेज, या फिर उसका पिछला पिवट पॉइंट पास में हो, या फिर आपको अगला पिवट पॉइंट जो आपका टारगेट रहेगा। तो पिवट पॉइंट से पिवट पॉइंट खेलोगे तो बेहतर रहेगी गेम, आपके लिए भी आसान रहेगा। देखो पिवट पॉइंट हिट होना ही होना है, जब भी ये क्रॉस होगा अगला पिवट पॉइंट आपका क्रॉस होगा, ठीक।
हुआ कि नहीं हुआ? अब आप कहोगे यार ये तो कोई भी टारगेट हिट करके दिखा देता है, कैसे हम इसको समझ पाएंगे, स्ट्रेटजी को काम कैसे करेंगे? धीरे धीरे समझो, बैक टेस्टिंग के दौरान मैं आपको नई नई चीज़ें बताता जाऊंगा। खाली स्ट्रेटजी बताना, इंडिकेटर लगाना मेरा काम नहीं है, मैं आपको पूरी स्ट्रेटजी बता के ही जाऊंगा। अब यहाँ पर बात आती है, अब क्या बताओ यहाँ पर कौन सा सिग्नल जनरेट हो रहा है? 50 मूविंग एवरेज ने ऊपर से क्रॉस करा है, ऊपर से काट करनी चाहिए, कौन सा सिग्नल जनरेट हुआ है? सेल सिग्नल जनरेट हुआ है, जाहिर सी बात है। अगर हम यहाँ पर देखें, देखो हमारा यहाँ पर सेल सिग्नल जनरेट हो गया इस पर्टिकुलर कैंडल पे, हमने ट्रेड ले लिया। कितने पॉइंट का हमें टारगेट मिला? देखो बत्तीस दो सौ पचास करीबन चल रहा है यहाँ पर, तो बत्तीस नब्बे चला गया, करीबन डेढ़ सौ पॉइंट तो यार तब भी हमें मिल ही गए। सेफ साइड अगर आप देखो तो डेढ़ सौ पॉइंट तो हमें मिल ही गए, राइट। कोई स्टॉप लॉस हिट हुआ आपका ना, डेढ़ सौ पॉइंट तो आपको मिल ही गए, तो मतलब आपका सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट तक की आपको यहाँ पर एवरेज मिल सकती है। मैं कोशिश ये आपसे कहूँगा कि देखो डेढ़ सौ पॉइंट और दो सौ पॉइंट की अगर एवरेज है ना, तो आप कोशिश करो सौ पॉइंट का आप अपना टारगेट लो, बहुत होता है। लॉट साइज बढ़ा लो अगर आपकी कैपिटल अच्छी है, प्रॉफिट ज़्यादा चाहिए तो। क्यों उसको ही बढ़ाते जाना है, क्यों कैंडल्स से आपको रिक्वेस्ट है कि भैया और गिर और गिर। अपना सौ पॉइंट का यहाँ पर कैंडल से टारगेट लो। लॉट साइज पे देखो आप कितने लॉट अफोर्ड कर सकते हो, पंद्रह हज़ार बीस हज़ार कैपिटल है, पंद्रह हज़ार कैपिटल तो एक लॉट लो, बीस पच्चीस हज़ार कैपिटल तो दो लॉट पे आ जाओ। ऐसे करके आपको अपना कैपिटल का भी डिसीजन लेना है। बहुत सारे फैक्टर मैटर करते हैं यार ट्रेडिंग करते टाइम, खाली ये नहीं होता कि मैंने स्ट्रेटजी बता दी आपने ट्रेडिंग शुरू कर दी, क्योंकि होगा क्या, आप में से कुछ लोग होंगे, आप क्या करेंगे कि आपको दिख गया होगा कि सेल सिग्नल है तो आप क्या करोगे, पंद्रह हज़ार आपका वो होगा टोटल कैपिटल, और आप उठा के दो तीन लॉट खरीद लोगे। यार हो सकता है वो ट्रेड रिवर्स हो जाए, हो सकता है किसी ने इस पॉइंट पे बुक ना किया होता और वो रिवर्स हो जाता, तो उसकी कैपिटल तो खत्म थी क्योंकि उसने तीन लॉट ले लिए थे। तो इसलिए क्या करना है, आपको कैपिटल भी मैनेज करनी आनी चाहिए, आपको कितना है लॉट लेना है, ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती है। बैक टेस्टिंग करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी और भी स्टॉक्स में आपको मैं दिखा दूंगा डेमो के तौर पे कि ये कैसे काम करती है, और फिर समझते भी जाएंगे क्या क्या चेंजेस हमें करने हैं हमारा लॉस मिनिमाइज करने के लिए। अच्छा आप एक चीज़ देखो, यहाँ पर ये फिफ्टी ने यहाँ पर क्रॉस किया, जाहिर सी बात है बाय सिग्नल जनरेट हो रहा था, निकला रिजल्ट, आया टारगेट। अब एक चीज़ मैं यहाँ पर ऐड ऑन करना चाहूँगा, देखो जो जो ट्रेडर आखिर तक वीडियो को देख रहा है ना, इस वीडियो में, वीडियो को जो आखिर तक देख रहा है उसके लिए फ़ायदा होता जा रहा है। अब एडिशनल पॉइंट्स मैं ऐड करता जा रहा हूँ, वो क्या कि देखो जब भी आपका टारगेट हिट हो जाए, जैसे कि यहाँ पर बाय सिग्नल जनरेट हुआ तो जाहिर सी बात है ये आपका पहला टारगेट था, सॉरी यहाँ पर तो एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखो यहाँ पर हमारा बाय सिग्नल जनरेट हुआ था तो ये हमारा पहला टारगेट हो गया, राइट, पहला टारगेट हमारा ये वाला हो गया। अब क्या करना है, जब आपका टारगेट हिट हो जाए ना तो आपको जो अगर आपने इस पॉइंट पर एंटर करा था तो आपका स्टॉप लॉस अगर ये था तो आप क्या करना है, आपको स्टॉप लॉस यहाँ से उठा के एटलीस्ट कॉस्ट पे ले आना है, ठीक है, कॉस्ट पे आपका स्टॉप लॉस ले आना है, जिससे अगर बाय चांस ट्रेड रिवर्स भी होना शुरू हो तो आपका कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट हो, आपको लॉस ना हो। तो क्या अब कहने का मतलब क्या है, आपका बाय सिग्नल जनरेट हुआ, आपने ट्रेड को बाय किया, स्टॉप लॉस आपका पिछला पिवट पॉइंट, आपका आगे टारगेट हो गया ये वाला पॉइंट, ठीक, यहाँ पर आपने एंटर कर लिया, मान लेते हैं इस वाले पॉइंट पे ये टारगेट हो गया, ये स्टॉप लॉस हो गया। थोड़ा सा गैप ज़्यादा है लेकिन अभी ठीक है क्योंकि 50 मूविंग एवरेज भी थोड़ी नीचे ही है। अब यहाँ पर क्या बात आती है, आपको क्या करना है, जब भी आपका टारगेट हिट हो जाए, ये वाला पिवट पॉइंट हिट हो गया, या तो आप एग्जिट कर लो, या तो आप क्या करो, स्टॉप लॉस को यहाँ पर था तो कॉस्ट टू कॉस्ट लिया हो, बहुत फायदा रहेगा यार। लॉस मिनिमाइज करना भी सीखो, प्रॉफिट बनाना तो हर कोई सिखाता है, लॉस मिनिमाइज करना कोई नहीं सिखा पाता। अब आपको दिख रहा होगा पिछले वाले दिन पे कंफ्यूजन दिख रही होगी, राइट, यहाँ पर कौन से सिग्नल जनरेट हो रहे हैं, यहाँ पर कौन से सिग्नल जनरेट हो रहे हैं, यहाँ पर तो बहुत कंफ्यूजन है क्या यार, यहाँ पर क्रॉस हुआ है, क्रॉस हुआ है, कंसोलिडेशन सा हो रहा है, मतलब ये भी सीधी चल रही है लाइन, ये भी सीधी चल रही है, और bank nifty थोड़ा कंसोलिडेट सा हो रहा है, एक ही रेंज में घूम रहा है, राइट, दो पिवट पॉइंट के बीच में घूम रहा था। तो इसमें कोई ट्रेड नहीं बनता है, इसलिए क्या करना है, आपको थोड़ा सा क्रॉस होने का एटलीस्ट वेट करना है, जैसे कि एकदम लाइन क्रॉस होगी तो थोड़ा सा ऊपर जाने दो, क्रॉस हो गया तो मतलब कंफर्मेशन आ गई आपकी। अब ये तो मैंने bank nifty में आपको दिखा दिया। अब बात करते हैं, देखो निफ्टी फिफ्टी में आपको दिखाता हूँ, निफ्टी फिफ्टी में है क्या कुछ, देखो निफ्टी फिफ्टी में फिफ्टी मूविंग एवरेज ने क्रॉस किया जब, तो जाहिर सी बात है सेल सिग्नल जनरेट हुआ। उसके बाद देख लो यार, एक साइड सिंगल साइड ट्रेड आया। ये 50 मूविंग एवरेज और 200 मूविंग एवरेज अगर आपने मास्टर कर ली, जो कि शुरुआत में हो जाएगी क्योंकि बहुत सिंपल इंडिकेटर लगाना है आपको और एक आइडिया ले लेना है स्टॉप लॉस और टारगेट का। देखो अब आप कहोगे कि यार इतना सिंपल है तो trading हर कोई कर सकता है इससे, तो इतना भी सिंपल नहीं है क्योंकि हर किसी को अपनी कैपिटल मैनेज करनी नहीं आती, किसी को स्टॉप लॉस सेट करना नहीं आता, टारगेट सेट करना नहीं आता, रिस्क मैनेजमेंट नहीं आती मेनली। अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट आती है, सेकेंडली हर किसी से होल्ड नहीं होगा। अगर मैं मान मानते हैं बात इस वाली, देखो 50 मूविंग एवरेज ने क्रॉस किया 200 को, तो यहाँ पर हमारा बाय सिग्नल जनरेट हो गया था। कोई यहाँ पर प्रॉफिट देख के एग्जिट कर देगा, कोई यहाँ पर एग्जिट कर देगा, कोई गिरती कैंडल को देख के एग्जिट कर देगा। हर किसी के बस की नहीं कि वो यहाँ स्टॉप तक होल्ड कर पाए। तो आप में से काफ़ी लोग ना ऐसे ही फिल्टर हो जाओगे। 95% जो फेलियर ट्रेडर्स होते हैं वो यहीं पर ही फिल्टर होते हैं। स्ट्रेटेजी हर कोई सीख लेता है, स्ट्रेटेजी मैं आपको डेली आके रोज़ बता सकता हूँ। ये वाली इसलिए बताई क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम करेगी, तो एक बिगिनर ट्रेडर भी इससे शुरुआत कर सकता है। लेकिन मेन बात यह है, आपको होल्ड करना सीखना होगा ट्रेड को, सेकेंडली आपको रिस्क मैनेजमेंट सीखनी होगी। अगर आप इन दोनों टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं कि कैसे रिस्क मैनेज की जाती है और अपना ट्रेड को होल्ड करना कैसे सीखना है, कैसी कैंडल स्टिक्स को हमें पकड़ना है, ठीक है, कैसी कैंडल स्टिक्स के मूवमेंट से हमें पता चलता है कि अभी हमें ट्रेड होल्ड करना है कि नहीं, अगर ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हो तो नीचे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाना शुरू करूंगा। वैसे अभी थोड़ा धीरे धीरे मैं सेटअप कर रहा हूँ। देखो अभी वेबकैम वगैरह भी मैंने ऑर्डर करे हैं। धीरे धीरे जैसे हमारा पूरा सेटअप होने लग जाएगा तो हम कोशिश करेंगे अब वीडियो थोड़ी सी और इंटरेक्टिव बनाएंगे, हमारी जो क्लासेस चलती है वो भी थोड़ी और इंटरेक्टिव करने की कोशिश करेंगे। आशा करता हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा, स्ट्रेटेजी आपकी काम करेगी। थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट है कि शुरुआत मत कर देना कि आपको बाय सिग्नल दिख गया तो डायरेक्ट आपने उठा के पैसे लगाना शुरू कर दिए, नहीं, ऐसा मत करना। बस नोटिस करना एक दो बार कि स्ट्रेटेजी काम करती भी है कि नहीं। यार हो सकता है मेरे पे ट्रस्ट मत करो, मार्केट में किसी पे भी ट्रस्ट मत करो, पहले खुद देखो कि ये स्ट्रेटेजी आपके सामने लाइव काम कर रही है कि नहीं, उसके बाद यूज़ करना। तो बस वीडियो को ख़त्म करते हैं, अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, बाकी कमेंट करके बताओ कुछ भी कमी लगी या फिर क्या आप सीखना चाहते हो, या फिर दो चीज़ें रिस्क मैनेजमेंट और ट्रेड को होल्ड करना, ये सारी चीज़ें अगर आप सीखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए इतना ही, बस ख़त्म करते हैं।